Hello भाइयों, मैं हूं सोनू और अभी इस वीडियो में मैं फिर से आपके साथ creta लेके आ चुका हूं। आप मेरे सामने देख रहे हो ब्लैक कलर में creta sx varient है ये, टॉप से एक नीचे वाली। इसके ऊपर एक और टॉप वेरिएंट आती है जो कि sx ऑप्शनल के नाम से आती है। वहीं हम वेरिएंट की बात करें तो देखो इसमें चार पांच वेरिएंट आ जाते हैं। ई बेस वेरिएंट है, फिर एस आती है, एस प्लस आती है, sx आती है जो हमारी ये sx है। इसके ऊपर एक और वेरिएंट है जो sx ऑप्शनल के नाम पे आती है। बाकी इंजन जो आपको इसमें तीन इंजन अवेलेबल हो जाते हैं, 1.5 लीटर पेट्रोल, 1.5 लीटर डीजल और 1.4 लीटर टर्बो इंजन जो पेट्रोल में ही मिलती है। बाकी ये तो हो गई इसकी इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। अब गाड़ी के लुक के देख लो तो ये जो creta है अभी लुक के वजह से ही बहुत ही ज़्यादा जो है वो आपको मार्केट में देखने को मिलती होगी। वैसे तो हम इसके राइवल्स वगैरह की बात कर लेते तो देखो सबसे जो इसकी दुश्मन है उसकी बात करें तो किया कि सेल्टोस, वो अभी जो facelift है वो आपको मार्केट में देखने को मिल जाती है। वैसे तो बात ये चल रहा था कि creta जो है इस सेल्टोस के facelift से पहले ही लॉन्च होने वाली थी, बट ऐसा नहीं हुआ। अभी तक creta की facelift अभी इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। तो देखो इसकी एक शोरूम प्राइस की बात करें तो 14.81 लाख है। वहीं हम ऑन रोड की प्राइस की बात करें, देखो जे एस टेन जो Dhanbad की है मैं उसके हिसाब से बता दूं तो यहाँ पे आपको 16.81 लाख आपको ऑन रोड देने होंगे, तब ये S X variant manual petrol 1.5 litre में आपके हाथ में आएगी। तो देख लो इतनी कुछ इसकी प्राइसिंग है और इस प्राइस रेंज में आपको और भी गाड़ियाँ अवेलेबल हो जाती है। सबसे पहले तो किया कि सेल्टोस है, उसके बाद वो टाइगुन वगैरह आप देख सकते हो, तो वो वोक्सवैगन की आ जाती है। तो देखो इस हिसाब से हमको क्या क्या गाड़ी में आपको फीचर्स वगैरह अवेलेबल हो जाते हैं और क्या क्या आपको जो देखने को मिल जाती है गाड़ी में, मैं आज आपको क्लियर बताऊंगा। तो सबसे पहले आगे के बारे में बात कर लेते हैं। देखो फ्रंट में आपको ये वाली क्रोम ग्रिल मिल जाती है और एसेसरीज़ कहीं भी आपको फ्रंट में देखने को नहीं मिलता है। साइड में थोड़ा सा एसेसरीज़ वगैरह लगाई हुई है। ये हमारी आठ नौ दस दस दिन की लगभग ये पुरानी गाड़ी है। तो देखो यहाँ पे आपको टू बैंडिंग में क्रोम ग्रिल मिल जाएगी, बीच में आपको क्रोम का एकदम बड़ा सा Hyundai का लोगो मिल जाएगा। और ये आप देख रहे हो ये वाली जो तीन लाइनिंग है उसमें आपको सिल्वर कलर का ये फाइबर का यूज़ देखने को मिलता है। वहीं हम लोग नाइट एडिशन को देख रहे थे तो नाइट एडिशन में थोड़ा सा वहाँ ग्लॉसी ब्लैक का यूज़ किया हुआ था और रेड टेप का रेड एसेंट जो यूज़ है वो आपको नाइट एडिशन में देखने को मिल जाता है। बाकी ये जो प्रॉपर आपको यहाँ पे क्रोम यहाँ तक ख़त्म हो रही है, नीचे आपको सिल्वर ये ग्रे कलर में आपको स्किड प्लेट देखने को मिल जा रहा है। वहीं हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसमें आपको 190 नाइन्टी mm ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। सेम ग्राउंड क्लियरेंस आपको सेल्टॉस में भी देखने को मिल जाती है। इधर आपको हेलोजन में टर्निंग लाइट्स मिल जाएगा, यहाँ पे आपको फॉग लैम्प दिया गया है वो भी हेलोजन में, और ये एयर को काटने के लिए डायनेमिक्स चेंज करने मतलब अच्छा जो है वो स्टेबिलिटी बनी रहे उसके लिए आपको देखो यहाँ से थोड़ा सा छेद वगैरह देखने को मिल जाता है। बाकी एक और कमी बताऊँ कि देखो यहाँ से कीचड़ घुस रही है ना, देख लो यहाँ से कीचड़ घुस रही है तो ये गाड़ी में आगे की ओर निकल जाती है तो थोड़ी सी गंदी हो जाती है, इसकी ये डिमेरिट्स भी है। बाकी लाइट्स की बात कर ले तो यहाँ से आपको कंटिन्यू ये जलती हुई डीआरएल जो टॉप मॉडल में मिलेगी वही सेम डीआरएल और हेडलाइट सेटअप दोनों मिल जाएगा आपको।
यहाँ पे आपको ट्रिपल बैरल में एलईडी लाइट्स मिल जा रहे हैं, जो कि दो गो है, वो आपको लो बीम पे काम करते हैं और जो नीचे वाली है वो हाई बीम पे आपको काम करने पे दिख जाएगी। तो ये हो गई गाड़ी की फ्रंट लुक और आगे से कुछ वैसा तो बचा नहीं। और हम इधर से बात कर लेते हैं। देखो, ये है गाड़ी की साइड लुक। 4300 mm की इसकी लेंथ है। वहीं हम हाइट की बात करें तो 1635 mm की हाइट है और विड्थ जो है 1790 mm की विड्थ मिल जाती है। वही हम व्हील बेस देखेंगे तो व्हील बेस देखो गाड़ी में जो creta की बात करें तो उसमें आपको इंटीरियर से कभी भी स्पेस की कमी नहीं रही है। तो व्हील बेस की बात करेंगे तो हम इस, हमको इसमें 2610 mm का व्हील बेस ऑफर करती है। व्हील बेस से क्या होता है कि जितना ज़्यादा व्हील बेस रहेगी ना आपको इंटीरियर में उतना ज़्यादा जो है स्पेस देखने को मिल जाता है। तो ये हो गई इसकी पूरी साइड की, ये फाइव फाइव सीटिंग कैपेसिटी के साथ आती है। बाकी इधर आप देख लो ओ आर बी एम की बात करें तो देखो ग्लॉसी ब्लैक में यहाँ थोड़ा सा फाइबर का यूज़ है और ये आपको L E D D R L L E D turning lights देखने को मिल जाती है। ये आप इसको इग्नोर करना, ये एसेसरीज़ की पार्ट है, ये भी एसेसरीज़ के पार्ट है। इसमें आपको जो है वो स्टॉक में ये वाली नहीं मिलेगी, ये नहीं मिलेगी, ये आपको स्टॉक में लगा हुआ देखने को मिल जाता है क्रोम वाला बेंडिंग। और फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको 50 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी वाली मिल जा रही है। बाकी अलॉय व्हील्स आपको ऐसे कुछ देखने को मिल जाते हैं जिसके टायर सेक्शन है 215 बाई सिक्सटी आर सेवनटीन, are seventeen inches के अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। आगे भी आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है, पीछे भी आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जा रहा है। अब हो गई, और ये हम बात करें अब रेयर लुक की, तो देखो ये है गाड़ी की पूरी प्रॉपर रेयर लुक। इसको आप इग्नोर करना, ये बम्पर जो है वो इलीगल है, पर थोड़ा सा नया गाड़ी है तो वो लग जाता है। तो देखो यहाँ पे आपको सेंटर में हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प वहाँ देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको एलईडी टेल लैम्प देखने को मिल जाते हैं। इधर भी देखो यहाँ पे आपको ये जो टर्निंग लाइट्स है वो हैलोजन में देखने को मिलता है। बाकी ये जो प्रॉपर जो आप देख रहे हो लाइट, वो वही लाइट जो आपको एस एक्स ऑप्शनल में भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे Hyundai के लोगो मिल जाएगी क्रोम में, और ये है creta की बेजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे है चार पार्किंग सेंसर्स और यहाँ पे आपको कैमरा देखने को मिल जाता है। स्किड पेड भी आपको यहाँ सिल्वर कलर में देखने को मिल रही है, ये जो देखो ये डार्क सिल्वर कलर में। बाकी रिफ्लेक्टर यहाँ पे आपको ऐसा दिया गया है, इधर आपको देख लो तो ये बैकलाइट जो है वो भी आपको हैलोजन में देखने को मिलता है। 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस तो मैंने बता ही दिया था, और SX की बेजिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। ये जो है आप जैसे कि आप नॉर्मल नीचे वाली वेरिएंट लोगे उसमें आप SX की बेजिंग आराम से लगवा सकते हो। ये एसेसरीज के तौर पे तीन चार सौ रुपये में आपको शोरूम में अवेलेबल हो जाती है। तो सबसे मेजर डिफरेंस मैं बताऊं जो आपको नाइट वेरिएंट में नहीं मिलता इसमें मिल रहा है, वो ये है कि यहाँ पे आपको ये देखो नाइट मॉडल में ये होता है कि इसमें आपको ये भी पूरा ब्लैक देखने को मिलता है, बट ये नॉर्मल वाली एडिशन है तो इसमें आपको ये सिल्वर कलर में देखने को मिल जाती है। इससे पता चल जाता है कि ये नाइट मॉडल नहीं है। बाकी ये जो आप क्रोम में देख रहे हो स्ट्रिप, वो भी आपको एसेसरीज के बॉडी में है, बाकी ये भी एसेसरीज में। बाकी अब इससे पहले हम कीज़ की बात कर लेते हैं। देखो कीज़ जो आपको इसमें ये वाली मिलती है, देखो मैं बताऊँ, ये कीज़ आपको सेम Hyundai वाली सारी गाड़ियों में देखने को मिल जाती है। आई ट्वेंटी में भी यही मिलेगा, और में भी यही मिलेगा। वहीं कहाँ कहाँ आठ दस लाख की गाड़ी और कहाँ ये सत्रह लाख की गाड़ी, ठीक है। तो इसमें आपको तीन चार बटन मिल जाते हैं। सबसे पहली बटन है ये लॉक करने की, देखो ऐसे लॉक हो जाती है। और दूसरी जो अनलॉक करने की, ये अनलॉक हो गई। और तीसरी जो है वो होल्ड करके रखोगे तीन सेकंड के लिए, यहाँ पे आपको टर्निंग लाइट जो है ऑन हो जाएगी। तो उससे क्या है कि इंजन जो है वो ऑन हो जाती है। तो तीन सेकंड के लिए आप इसको प्रेस करके रखोगे तो इंजन स्टार्ट हो जाएगी। उससे क्या होगा कि एसी वगैरह ऑन हो जाती है। तो गर्मी में आपको कहीं भी गाड़ी खड़ा कर दो तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लास्ट जो टेम्परेचर सेट किया होगा एसी का, उस हिसाब से आपको वही टेम्परेचर पे गाड़ी जो ऑन हो जाएगी। और जो लास्ट बटन आपको देखने को मिल रहा है वो उसको आप होल्ड करोगे तो बूट जो है वो ओपन हो जाती है, मतलब वो लिफ्ट अपलिफ्ट नहीं होती। देखो जैसे मैं प्रेस करूँ, ये देखो लॉक है, लॉक कर दिया। जैसे इसको प्रेस करोगे ना तो ये बस अनलॉक होती है। देखो ये अनलॉक होगी, सिर्फ ऊपर नहीं जाती। तो उससे क्या है कि ये स्पेशल बटन इसलिए दिया गया बूट के लिए क्योंकि ये सिर्फ बूट खुलता है इसको करने से, ये सब डोर वगैरह सारी हमारी अनलॉक ही रहती है। तो ये होगी बाहर की फीचर्स वगैरह। अब हम चलते हैं गाड़ी में अंदर, और अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखो जैसे ही गाड़ी के सामने आप आ जाओगे, उसकी जो और भी हमें वो अनफोल्ड हो जाते हैं। वहाँ यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर दिया जा रहा है। मारुति के गाड़ियों में बात करोगे तो आपको तीन रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलते हैं। अभी हम बूट में देख लेते हैं, बूट में भी रिक्वेस्ट सेंसर है क्या। तो बूट में आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेगा, इसलिए इसमें आपको बूट के लिए अलग से बटन दिया गया है। तो ये है गाड़ी की पूरी प्रॉपर इंटीरियर। टॉप मॉडल में क्या डिफरेंस है वो थोड़ा थोड़ा मैं आपको बताते जाऊंगा। SX ऑप्शनल में क्या मिलता है आपको और इसमें क्या नहीं मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देख लो, ये गाड़ी की डोर पैनल, इधर आपको थोड़ा सा वाइट कलर टोन में दिया गया है, डुअल टोन में। यहाँ फाइबर है, ये फाइबर है, ये ये भी फाइबर है। देखो यहाँ कहीं भी आपको सॉफ्ट टच का यूज़ नहीं है गाड़ी में। ड्राइवर को कोई फील नहीं होगा कि वो थोड़ा सा पर्सनल है, मतलब उसको थोड़ा सा कंफर्टेबल मतलब नहीं लगेगा। यहाँ कोई सॉफ्ट टच का यूज़ ही नहीं है। बाकी इधर आपको बोतल होल्डर दिया गया है और यहाँ कुछ स्पेस वगैरह, और इधर देखें स्पीकर की स्पेस, और यहाँ भी आपको ट्विटर देखने को मिल जाता है। ये ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, यहाँ पावर विंडो के कंट्रोल्स, ये तो हो गई सारी। और यहाँ डोर लीवर की बात करें तो नॉर्मल जो सारे वेरिएंट में मिलता है वैसे ही आपको यहाँ पे वही कलर में देखने को मिल जाती है। अब हम सीट की बात करें तो देखो यहाँ पे आपको एडजस्ट करने का ये रिक्लाइनर, रिक्लाइन करना है, ये हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेबल सीट के लिए, और यहाँ पे आप आगे पीछे कर सकते हो। ये तो हो गई गाड़ी की सीट के बारे में, एडजस्टमेंट के बारे में। अब हम चलते हैं गाड़ी को इंटीरियर से आपको बता देता हूँ। देखो तो ये है गाड़ी की पूरी इंटायर इंटीरियर। बहुत गर्मी है देखो। तो ये देखो आपको क्या आपको इसमें ऐसा कुछ इंटीरियर देखने को मिल जाता है। देखो मैं बताता हूँ, यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाएगी और यहाँ पे आपको वायरलेस फोन चार्जर भी देखने को मिल जाता है भाई साहब। और क्या चाहिए आपको गाड़ी में। और इधर आपको देखो यहाँ पे आपको पावर आउटलेट मिल जाएगा, यूएसबी, और यहाँ पे आपको चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। बाकी साउंड वगैरह को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, नोब दिया गया है। दो एसी वेंट्स यहाँ देखने को मिल जाते हैं और इस साइड एसी वेंट्स और इस side AC vents. Safety features की बात करें तो इसमें आपको चार और फोर डिस्क ब्रेक मिल जाएगा, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट जो मिल जाते हैं आपको पांच मिल जाते हैं। बाकी और मैं बात करूँ तो सिक्स एयरबैग भी आपको गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले अब इधर देख लो आप लोग, तो देखो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक हेडलाइट्स यूनिट्स मिल जाते हैं। इधर आपको वाइपर्स के कंट्रोल दिया गया है, क्रूज कंट्रोल यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं और इंफोटेनमेंट्स के कंट्रोल्स वगैरह यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आपको कुछ कुछ वॉइस कमांड भी मिल जाएंगे बहुत सारे, जो कि आप जैसे कि सनरूफ वगैरह खोलने को प्ले करने बोलोगे तो यहाँ पे आपको वॉइस कमांड में ले लेती है। अब हम गाड़ी को थोड़ा स्टार्ट कर लेते हैं भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी है तो मैं आगे कर लेता हूँ थोड़ा सीट को। देखो यहाँ पे आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल गया, देखो मैं प्रेस करूँ, ये हो गई गाड़ी हमारी स्टार्ट। देखो ऐसा कुछ आपको देखने को मिल जाता है। वहीं हम टॉप मॉडल में बात करें तो टॉप मॉडल में क्या डिफरेंस आएगा वो मैं आपको बताता हूँ अभी। सबसे पहले उसमें आपको ये मीटर्स वगैरह आपको डिजिटल दिए गए हैं टॉप मॉडल में, यहाँ पे आपको थोड़ा सा एनालॉग दिया गया है। देखो इधर आपको आरपीएम मीटर देखने को मिल जाता है आठ हज़ार आरपीएम तक, और इधर आपको 240 मैक्सिमम स्पीड जो आप देख रहे हो वहाँ पे आपको वो भी स्पीडोमीटर आपको यहाँ पे एनालॉग में देखने को मिल जाता है। बाकी इधर हम देख लें तो देखो इलेवन पॉइंट थ्री किलोमीटर की गाड़ी अभी एवरेज बता रही है, जो आप देख सक रहे हो। इसकी सारी जो है वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। देखो ये हमारी नेविगेशन वगैरह दिखा रही है, ये ड्राइवर डिस्प्ले दिखा रही है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी। तो यहाँ पे सारी सेटिंग सेटिंग दिया गया है। यहाँ पे आपको कोई बटन देखने को नहीं मिलेगा जिससे आप यहाँ पे कंट्रोल कर सको। तो ये हो गई एयरबैग की बेजिंग यहाँ मिल जाएगी। और हॉर्न की बात करें तो creta का हॉर्न कौन नहीं सुना होगा, देख लो आप फिर भी ऐसा कुछ हॉर्न बजता है। बाकी यहाँ पे आपको देखो ये अभी पूरी नई गाड़ी है तो देखो यहाँ पे पन्नी भी नहीं हटी है। देखो ये Hyundai का आपको लोगो देखने को मिल जाता है बीच में। और ये लेदर रैप आप देख रहे होगे, स्टीयरिंग वो भी आपको गाड़ी में मिल जाती है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है। और ये पूरी प्रॉपर गाड़ी की इंटीरियर इधर हम देख ले तो यहाँ पे आपको कूल ग्लव बॉक्स देखने को मिल रहा है, ठीक साइज की, डिसेंट साइज की। और इधर थोड़ा सा क्या लेदर है, हाँ थोड़ा सा लेदर का यूज है, आपको इतना कुछ सॉफ्ट फीलिंग नहीं आएगा, थोड़ा सा हार्ड ही है। और इधर आपको डुअल टोन में डैशबोर्ड वो देखने को मिल जाता है। बाकी अब हम जो मेन फीचर्स की बात करें इसके बारे में, तो यहाँ से आप देख लो, यहाँ पे आपको 10.25 इंचेस की स्क्रीन मिल जा रही है, जो इनबिल्ट नेविगेशन वगैरह आपको सब कुछ दिखाया जाता है। बाकी आप नेविगेशन वगैरह देखो, यहाँ से देखोगे तो ये पूरी डिजिटल इतनी बड़ी स्क्रीन देखने को मिल जाती है। बाकी इधर आप देखो तो छोटी सी स्क्रीन में यहाँ पे आपको चलती हुई देखने को मिल जाएगी। तो ये होगी पूरी इसकी सिस्टम के बारे में। यहाँ पे आप देख लो I R B M auto dimming दिया गया, यहाँ सॉस का बटन मिल जाएगा, इमरजेंसी, और ये देख रहे हो आप ब्लू लिंक का ऑप्शन, यहाँ पे आपको गाड़ी में कनेक्टिविटी मिल जा रही है। बाकी आपको एंड्रॉयड अगर आपके पास फ़ोन वगैरह है तो उससे आपकी एसी वगैरह, इंजन स्टार्ट स्टॉप वगैरह सब चीज़ आप फ़ोन से ही कर सकते हो। तो ये तो हो गई इसकी फीचर्स वगैरह के बारे में। दुनिया भर की फीचर्स जो है आलतू फालतू फलाना ढकाना भर के आपको मिल जाता है। बाकी गियर ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको ऑटोमेटिक वेरिएंट चाहिए तो वो आईवीटी आपको ट्रांसमिशन मिल जाती है। सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ हमारी ये गाड़ी आती है, एक रिवर्स जो हमारी इधर लग जाती है। बाकी तीन पेडल आपको यहाँ भी देखने को मिल जा रहे होंगे। और ये हमारी मैनुअली हैंड ब्रेक है। वहीं टॉप मॉडल की बात करें, टॉप मॉडल में क्या होगा कि आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग वगैरह देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग नहीं मिलेगा। इधर आपको देखो थोड़ा सा कप होल्डर वगैरह देखने को मिल जाता है, इतना कुछ स्पेस है। और ये जो आप देख रहे हो कैमरा का व्यू, जैसे आप चलती गाड़ी में भी रिवर्स कैमरा का यूज़ करके आप डिस्प्ले में देख सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट मिल जा रहा है, वो भी लेदर का है, और अंदर में आपको स्पेस वगैरह इतना कुछ देखने को मिल जाता है यहाँ पे। तो ये तो हो गई इसकी आगे के बारे में। और उसमें क्या है कि आप top model S X optional की बात करें तो उसमें आपको पीछे भी थोड़ा सा डिजिटल थोड़ा सा स्क्रीन वगैरह देखने को मिल जाता है, जो एसी को रेगुलेट वगैरह आप आराम से कर सकते हो। तो ये हो गई इसकी और एस एक्स ऑप्शनल की जो डिफरेंस आ जाती है वही। बाकी चार स्पीकर और दो ट्विटर का सिस्टम मिल जाता है। साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी, मैं मतलब अच्छी है, नॉर्मल से मैं थोड़ी सी अच्छा रेटिंग दूंगा इसको, मैं थोड़ी सी अच्छी लगती है सुनने में। बाकी बेस वगैरह सब अच्छी है। यहाँ पे आपको देख लो आरडीएल स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाता है, इधर आपको ट्रैक्शन का बटन वगैरह, और ये हेडलाइट बीम लेवलर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। बाकी सीट बेल्ट का रिमाइंडर वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिलते रहती है। तो ये तो हो गई गाड़ी की आगे के बारे में। अब हम पीछे चलते हैं। पीछे चलने से पहले जो मेन फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेगा वो इधर आपको सनरूफ, इसमें आपको पैनारोमिक सनरूफ मिल जाता है। जैसे आप वॉइस कमांड दोगे, देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ,
How can I help you?
Please open the sunroof. देखो आप, ये देखो मेरे हाथ यहाँ, ये देखो यहाँ से आप ऐसे वॉइस कमांड देके अपना टोरा जमा सकते हो थोड़ा सा।
Opening the sunroof.
बाकी धूप बहुत ज्यादा है तो मैं देखो इसी का यूज करके मैं दिखाता हूँ आपको।
How can I help you?
Close the sunroof, देखो मेरे हाथ यहाँ पे, अब देख लो।
Closing the sunroof.
ये हो गई इसकी वॉइस कमांड। तो ऐसा कुछ बहुत कुछ वॉइस कमांड वगैरह आप दे सकते हो इसमें एसी वगैरह ऑन करने के लिए। देखो यहाँ पे, बाकी ये तो हो गई वॉइस कमांड के यूज से। यहाँ से आप इसको भी यूज कर सकते हो। देखो यहाँ से वन टच में पूरी खुल जाती है, तो मैं आपको दिखाऊंगा नहीं, मतलब दिखा देख चुका हूँ, देख चुका हूँ आप लोग। यहाँ पे आपको एलईडी रीडिंग लैंप मिल जा रही है, कैबिन लैंप जो बोलो आप, और इससे भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो। इधर आपको सनग्लास होल्डर, इधर आपको टिकट होल्डर, इधर आपको वैनिटी मिरर के साथ देखने को मिल जाता है। ग्रैब हैंडल्स टोटल आपको देखने को मिल जाएंगे तीन गाड़ी में। और यहाँ पे आपको एयरबैग की बेजिंग मिल जाएगी। यहाँ पे आपको जो दो जो फ्रंट के सीट बेल्ट है वो आपको हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेबल देखने को मिल जाता है। देखो यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। तो ये हो गई गाड़ी की फ्रंट रो के बारे में। अब मैं आपको पीछे चल के दिखाता हूँ, उससे पहले आप यहाँ देख लो, ये एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको चार मिल रहे हैं गाड़ी में, टोटल चार एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल रहे हैं। बाकी ये सब जो आप देख रहे हो, ये ये जो है लेदर की आप देख रहे हो, ये गाड़ी में आपको लगी हुई नहीं मिलती, वो आपको फैब्रिक का सीट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको लेदर का यूज़ बहुत ही कम देखने को मिलेगा। इधर तो कहीं है भी नहीं सॉफ्ट टच के लिए। बाकी अब हम चलते हैं गाड़ी की सेकेंड रो में और अब देख लेते हैं क्या आपको देखने को मिलता है। चलो, तो ये हो गई गाड़ी की सेकेंड डोर ट्रिम। यहाँ पे आपको स्पीकर की प्लेसिंग दिख जाएगी और ये पावर विंडो का कंट्रोल्स, और यहाँ पे आपको ये सन ब्लाइंड भी देखने को मिल जाता है, जिससे क्या है कि ये कंपनी फिटेड आती है तो बहुत मतलब बहुत अच्छे से काम करती है, धूप को अंदर मतलब ना के बराबर आने देती, बहुत मदद करती है गाड़ी को कूल होने में। बाकी यहाँ पे आपको बोतल होल्डर मिल जाएगा और इधर थोड़ा सा स्पेस वगैरह देखने को मिल जाता है। और ये भी आपको सॉफ्ट टच नहीं है, ये भी आपको फाइबर ही देखने को मिलता है। इधर भी आपको कहीं भी लेदर या सॉफ्ट टच का यूज़ नहीं है। और ये है सेकेंड रो की सीट, बहुत ही कंफर्टेबल है। गाड़ी में आपको पीछे देखने में, बैठने में कहीं भी उतना झटका नहीं लगेगा, ऐसा नहीं लगेगा कि ये गाड़ी बहुत झटके खा रही है। तो इधर देख लो सबसे पहले यहाँ पे आपको एसी वेंट देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए यूएसबी टाइप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे फोन पॉकेट देखने को मिल जाता है। और ये तो हो गई सीट जो कवर लगाई हुई है, आफ्टर मार्केट है। बाकी ये रीडिंग लैंप आपको एलईडी में मिल जाता है। इधर भी आपको रीडिंग लैंप देखने को मिल जाता है। ये ग्रेवेडल हैंडल्स, और ये इस साइड भी आपको, मैं एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बता दूं कि ये जो है आपको वो सिर्फ पीछे के दो विंडो में देखने को मिलेंगे, आगे आपको नहीं मिलेगा और पीछे भी आपको नहीं देखने को मिलेगा। सन ब्लाइंड जो है, सन सेट जो है आपको दो ही मिलेंगे गाड़ी में। पीछे से आपको कुछ ऐसे पार्सल ट्रे लगी हुई आ जाती है। और ये हो गई इसकी एडजस्टेबल हेडरेस्ट और ये थ्री पॉइंट सीट बेल्ट भी आपको इसमें मिल जा रहा है, जो कि पांच एडजस्ट पांच सीट बेल्ट है आपको थ्री पॉइंट देखने को मिल जाते हैं। और सनरूफ जो है आपको मैं दिखाता हूँ कहाँ तक खुलती है। देखो ये जो सनरूफ है ना, ये पैनारोमिक सनरूफ वो यहाँ तक खुलती है। देखो मैं अभी दिखा देता हूँ, देखो यहाँ तक खुलती है तो सेकेंड डोर मैं सक, निकल के दिखा देता हूँ आपको, जो सेकेंड रो में बैठे होगे वो भी बहुत आराम से निकल के देख सकते हैं। देखो नज़ारा का, देखो ऐसा कुछ आपको कंफर्टेबल है, बहुत कंफर्टेबल। ऐसा नहीं है कि आप नहीं निकल सकते सेकेंड रो में बैठ के, आराम से आप निकल सकते हो। तो देखो थोड़ा सा ये होता है ना कि इंडिया में सनरूफ का डिमांड बढ़ते जा रहा है, मतलब लोग चाहते हैं कि हमारी गाड़ी में भी सनरूफ हो, तो इतना कुछ ये पैनारोमिक सनरूफ प्रैक्टिकल है, आप आराम से यूज़ में ले सकते हो। ये तो हो गई इसकी सेकेंड रो के बारे में। अब हम चलते हैं, इससे पहले मैं दिखा दूँ कि आपको यहाँ पे थोड़ा सा बीच में आर्मरेस्ट भी दिया गया है, जिसमें आपको दो कप होल्डर मिलता है। देखो ये वाली फैब्रिक का यूज़ आपको गाड़ी में मिलता है सीट में, देखो अच्छे से दिखा देता हूँ मैं। देखो ये ब्लैक कलर की आपको सीट में भी मिलती है। तो अब मैं चलते हैं डिक्की को दिखा देता हूँ। देखो इस रेंज में मैं पहले बता देता हूँ, इस रेंज में सबसे बड़ी इसकी और सेल्टोस, मतलब दो ही गाड़ियाँ तो है लगभग ज़्यादा बिकने वाली। तो इसमें आपको 433 लीटर की बूट कैपेसिटी मिल जाती है। देखो कितनी बड़ी है, है ना, दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे आपको बूट लैंप भी मिल जाएगा हेलोजन में, इधर कुछ स्पेस वगैरह। और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। इसके नीचे हमारी जो है स्पेयर व्हील देखने को मिल जाती है, जिसकी साइज है दो सौ पाँच पैंसठ आर सिक्सटीन, तो छोटी साइज़ की है। स्पेयर व्हील लगे जनरली गाड़ियों में आपको छोटे साइज़ का मिलता है। इधर भी कुछ स्पेस वगैरह मिल जाता है। और सीट फोल्डिंग की बात करें तो यहाँ सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स देखने को मिल जाती है। तो ठीक है, ये तो हो गई बूट के बारे में। रिक्लाइन का स्टेप, जो दो स्टेप में रिक्लाइन होती है रेयर सीट, वो आपको टॉप एसएक्स ऑप्शनल वेरिएंट में मिलेगी। तो इतनी कुछ मेजर डिफरेंस जो आपको एसएक्स ऑप्शनल में देखने को मिल जाती है। तो ये हो गई गाड़ी की पूरी प्रॉपर के बारे में। और उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि बोनट खोल के आपको देखो, यहाँ से आप बोनट खोल सकते हो और यहाँ से आप अपना फ्यूल लिड भी खोल सकते हो। देखो मैं ऐसे खोल रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड इंजन है, आप लोग जानते ही होंगे, बहुत ही ज़्यादा फेमस इंजन है, जो कि है 1.5 लीटर वाली। देखो फोर सिलेंडर के साथ आती है, जो प्रोड्यूस करती है 113 bhp की पावर और 143 Nm का टॉर्क। तो इतनी कुछ जो आपको पावर देखने को मिल जाती है। नीचे आपको थोड़ा सा इंसुलेशन वगैरह देखने को मिल रहा है, गार्ड, इंजन गार्ड जो बोल लो, यहाँ पे आपको कूलेंट वगैरह डालने को। और ये हमारे हुक ऐसे कुछ देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे ऐसी कुछ प्रॉपर इंसुलेशन जो है वो आपको देखने को मिल रहा है। बाकी अंदर आपको केबिन नॉइज़ बहुत ही कम, मतलब नहीं आता है भाई, बहुत ही साइलेंट, बहुत ही स्मूथ इंजन है 1.5 लीटर वाली हमारी। तो ये थी पूरी प्रॉपर वीडियो। आप बताना कि आपको creta कैसी लगती है। आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, अगर सेल्टोस या फिर creta, तो आप किसको पिक करोगे, facelift सेल्टोस को या creta को? तो ये थी पूरी वीडियो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.